नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। यूपी के भदोही जिले के ज्ञानपुर से बाहुबली विधायक विजय मिश्रा को जब से मध्य प्रदेश की आगर पुलिस ने गिरफ्तार किया है, कोहराम मचा हुआ है। ऐसा लग रहा है विधायक और उनके समर्थकों को कि इनका भी एनकाउंटर हो सकता है। विधायक की बेटी रीमा मिश्रा सामने आई हैं और कहा है कि इस बार भी गाड़ी न पलटे। उनका इशारा दुबे के एनकाउंटर की तरफ है कि इसी उज्जैन से, मध्य प्रदेश के उज्जैन से यूपीएसटीएफ उन्हें लेकर के चली थी और कानपुर में एनकाउंटर कर दिया था। कहा यह गया था कि गाड़ी पलटने के बाद विकास दुबे भाग रहा था। तब से गाड़ी पलटने की कहावत एक तरह से बन गई और मशहूर हो गया। अब वही विधायक विजय मिश्रा की बेटी कह रही है कि गाड़ी नहीं पलटनी चाहिए, आप कानून का पालन कीजिए, कोर्ट के सामने पेश कीजिए। दरअसल इस विधायक पर तिहत्तर मामले हैं और ये बहुत ही बाहुबली विधायक माना जाता है इलाके का विजय मिश्रा। इनके ऊपर सात आठ अगस्त को इनके रिश्तेदार ने ही धनापुर गांव निवासी कृष्ण मोहन तिवारी ने जबरन घर में रहने और वसीयत बनाकर उनकी संपत्ति अपने बेटे के नाम कराने के लिए दबाव बनाने के आरोप में मामला दर्ज कराया था, जिसमें इनकी पत्नी एमएलसी रामलली मिश्रा और पुत्र विष्णु मिश्रा को भी नामजद किया गया। इसके बाद इनके ऊपर गुंडा एक्ट लगा और ये भागे भागे फिर रहे हैं और पत्नी भी फरार हैं। तभी खबर आई कि जो है उनकी आगर से गिरफ्तारी हो गई है। रीमा मिश्रा आगे बोल रही हैं कि इस समय पुलिस से बहस की स्थिति में नहीं हूं, केवल उनसे इतना पूछना चाहती हूं कि वहां मेरे पिताजी की किसकी कस्टडी में है, क्या यूपी पुलिस की कस्टडी में है, कैसे दोनों पुलिस ने कोऑर्डिनेट किया। रीमा ने कहा कि पुलिस से केवल यह कहना चाहती हूँ कि मेरे पिताजी को सही सलामत कोर्ट में पेश किया जाए। रीमा ने अपील किया है कि पुलिस अधीक्षक पूरी प्रक्रिया को अपनी अंडर में ले, विकास दुबे जैसा फेक एनकाउंटर मत कीजिए। साथ में ये भी जोड़ा कि मेरी यूपी सरकार से भी एक अपील है, अगर कोई अपराध करता है तो उसके लिए अदालत है, कृपया फेक एनकाउंटर मत कीजिए, इस बार कोई गाड़ी नहीं पलटनी चाहिए। देखते हैं गाड़ी पलटती है कि नहीं पलटती है, क्योंकि स्वाभाविक सी बात है कि यदि एमपी पुलिस ने गिरफ्तार किया है और उसी उज्जैन के बगल से गिरफ्तार किया है, इसलिए इस तरीके की आशंका जताई जा रही है। और इसमें आगे क्या मामला टर्न लेता है, जो भी अपडेट होगा हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना।